मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर और नेता प्रतिपक्ष मुकेश अग्निहोत्री के बीच चल रहा वाक युद्ध रुकने का नाम नहीं ले रहा है। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने एक बार फिर नेता प्रतिपक्ष पर जुबानी हमला बोला है। उन्होंने कहा कि अग्निहोत्री एक कमरे में कैमरा ऑन करके बोलते हैं और उन्हें लगता है कि वो लाखों लोगों को संबोधित कर रहे हैं। मुझे उनके इस स्वभाव पर ज़्यादा नहीं कहना है, लेकिन नेता प्रतिपक्ष चुनाव नज़दीक आते ही शायद मानसिक दबाव में आ गए हैं। ऐसे में CM ने अग्निहोत्री की बातों को सहजता से लेने की सलाह दी है। वहीं जयराम ठाकुर ने दावा किया है कि भाजपा आगामी विधानसभा चुनावों में हिमाचल में फिर से सरकार बनाएगी और जो दावे कांग्रेस कर रही है उनका हाल पंजाब, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश में आए चुनावी परिणामों की तरह होगा।
बोलते हैं, कमरे में कैमरा ऑन कर देते हैं और कैमरे के सामने खड़े हो जाते हैं, ऐसा लगता है कि लाखों लोगों को वो संबोधित कर रहे हैं। तो उनका स्वभाव है, मैं उस पर कुछ ज़्यादा कहने नहीं चाह रहा हूँ। ये मानसिकता को दर्शाता है कि आदमी किस कदर जो है वो इस तरह से मतलब मानसिक दबाव में आ गया है जब चुनाव नज़दीक आए। सहज रूप से लेना चाहिए। अभी भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और भारतीय जनता पार्टी की सरकार अपना कार्यकाल पूरा करने के बाद फिर सरकार बनाएगी हिमाचल प्रदेश में। जो वो कह रहे हैं कि हम आएंगे, हम आएंगे, यही कहते थे पंजाब में, यही कहते थे उत्तराखंड में, यही कहते थे उत्तर प्रदेश में, लेकिन आए तो नहीं है, वो तो गए ही गए हैं। तो यहाँ पर भी वो जाएंगे ही जाएंगे निश्चित रूप से।